Hello friend, तो चलिए आज के वीडियो में बताने वाला हूं कि आप जो है अपने YouTube channel का watch time kaise check कर सकते हैं, कैसे पता कर सकते हैं कि आपके चैनल में 4000 घंटे का वॉच टाइम पूरा हुआ है या नहीं हुआ है, या अभी तक जो है कितना घंटा पूरा हुआ है। आपको जो है यूट्यूब चैनल मोनेटाइज करवाने के लिए 1000 सब्सक्राइबर के साथ साथ 365 दिनों में जो है 4000 घंटा वॉच टाइम पूरा करना पड़ता है। तो मैं जो तरीका बताने वाला हूं बहुत सही तरीका है और वहां से आपको कोई कन्फ्यूज़न नहीं होगा कि 365 दिन में कैसे देखें। आपको सिंपली वहां पर अगर 4000 घंटा दिख जाएगा, वहां पर 4000 घंटा पूरा हो जाएगा जो मैं बताने वाला हूँ। तो उसके बाद जो है आप मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ में जो है यूट्यूब का एक नया अपडेट भी आया हुआ है कि जनवरी 2023 के बाद से जो है आप 1000 सब्सक्राइबर प्लस 4000 घंटा वॉच टाइम 365 दिनों में, या फिर अगर आपका 4000 घंटा वॉच टाइम पूरा नहीं हुआ है, अगर आप शॉर्ट्स वीडियो भी बनाते हैं और अगर 3 महीने के अंदर जो है 10 मिलियन व्यू भी चला गया तो भी जो है आप मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं ये दोनों चीज़ जो है एक ही जगह चेक करने के लिए बता दूंगा कि आपका जो है कौन सा नियम पूरा हुआ है। और आज जो है स्पेशल वीडियो ये है कि 4000 घंटा का वॉच टाइम कैसे चेक किया जाता है, वो भी मोबाइल से। तो चलिए चलते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पे और चेक करते हैं।
तो दोस्तों आपको जो है अपने मोबाइल में सबसे पहले प्ले स्टोर में जाना है और यहाँ पर एक एप्लीकेशन सर्च करना है वाई टी स्टूडियो। ये एप्लीकेशन जो है बहुत ही काम का है, आपको अपने मोबाइल से यूट्यूब चैनल मैनेज करने में बहुत हेल्पफुल होगा। तो इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद जो है आपको अपना यूट्यूब चैनल यहाँ पे लॉगिन कर लेना है। तो मैंने यहाँ पे अपने भैया का चैनल लॉगिन किया हुआ है, हरेंद्र आर्ट पॉइंट। और अगर आप आर्ट रिलेटेड वीडियो पसंद करते हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो यहाँ पे जब आप लॉगिन कर लेंगे तो कुछ इस तरह का जो है देखने को मिलेगा। तो आपको जो है नीचे तरफ देखिए ऑप्शन दिख रहा है डैशबोर्ड, कंटेंट, एनालिटिक, कमेंट्स और एक अर्न का ऑप्शन मिल रहा है। तो अर्न के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आएगा हेलो, आपका चैनल का नाम, बिकम ए पार्टनर प्रोग्राम, और थोड़ा स्लाइड करके नीचे जाएंगे तो यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन दिखने को मिलता है यहाँ पे how to, how do I join, reach requirement to apply. तो यहाँ पे देखिए 729 सब्सक्राइबर है और यहाँ पे देखिए, अ, दूसरा दिख रहा है 683 पब्लिक वॉच आवर, ठीक है, लास्ट 365 दिन में। तो यहाँ पर आपका शो हो जाएगा कि आपका कितना वॉच आवर पूरा हुआ है। अगर आपका यहाँ पे 4000 घंटा पूरा हो जाएगा तो वो जो है पूरा फुल लाइन जो है यहाँ पे जो है बन जाएगा। तो अभी यहाँ पे इस चैनल में 683 पब्लिक वॉच आवर हुआ है। तो यहाँ पे बता रहा है कि आपका 1000 सब्सक्राइबर के साथ में जो है या तो 4000 घंटा वॉच टाइम पूरा होना चाहिए या फिर शॉर्ट्स व्यू 10 मिलियन होना चाहिए 90 दिनों में। तो यहाँ देखिए शॉर्ट्स व्यू जो है 34 के है, ठीक है, 34 के है, यानी 34,000 व्यू गया है 90 दिनों में। अगर आपका 10 मिलियन भी कंप्लीट हो जाता है तो आपको जो है चैनल मोनेटाइज करने के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और उसके बाद नीचे यहाँ पे थोड़ा सा है कंप्लीट द बेसिक्स, तो आपका चैनल में 2 स्टेप वेरिफिकेशन ऑन रहना चाहिए।
कोई कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक नहीं होना चाहिए। तो इस तरह से जो है यहाँ का पर अगर आपका जो है सारा नियम ओके हो जाता है तो आप क्रोम ब्राउज़र में वाई टी स्टूडियो ओपन करके वहाँ से चैनल को मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई कर पाएंगे।